हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल, हैपिनेस विद प्राची और आज हम बना रहे हैं केले की चिप, इसके लिए हमने केला लिया है, सबसे पहले हम इसके आगे का और पीछी का पार्ट कट करेंगी फिर हम केली पे slightly जो लाइन इन दिखाई रहे थी, उसके कोडिंग यहाँ पे कट करते जाएंगी और कट करने के बाद हम धीरी धीरी थोड़ी सी प्रेशर के साथ आप इसे अठा लीजिए अगर आपको थोड़ा सा चिप-चिपा लगते हैं तो आप अपने हाथों पे और लगा सकते हैं अब हम केली को थोड़ा सा तेडा करके कट करेंगी क्योंकि इससे क्या होगा कि जो शेप होगी ना चिप्स की वो बजार की जिसे शेप मिलेगी गोल नहीं बनेगी तो इस तरीके से आपको थोड़ा सा तेड़ा करके इसे कट करना है हम जो chips के लिए बनाना लेते हैं उसे केडला बनाना, chips बनाना या सोरती बनाना भी बोलते हैं यह market में आपको इजेली मिल जाएगा इस तरह से कट करने से क्या हुआ कि इस type के shape बन के आएगी कि जो शेप हमें चाहिए हो मार्केट की जिसे शेप आपको लगेगी और अभी कडाई में तेल गरम हो रहा है तब तक हम क्या करेंगे एक बॉल लेंगे उसके अंदर पानी एड़ करेंगे और 1 फॉर्ट स्पून हल्दी और आप जितना केले ले रहे हो उसके साब से आप उस अगर बुल-बुले आना स्टार्ट हो जाते मतलब आपका तील गरम हो चुका है तो मैं इसमें और चिप्स भी आइड कर रही हो और हम सभी जानते हैं बनाना चिप्स बच्चों के लिए बड़ों के लिए सबके लिए बहुत है इल्दी स्नैक होता है इवन आलू चिप्स स खाने का बहुत शॉक है तो आप इस तरीके से घर में बना के उन्हें चिप्स खिला सकते हैं तो आप लोगों को भी बहुत पसंद आएगी बच्चों के साथ तो आप इसे बना के एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हो जो भी थूड़ी थूड़ी फ्राइड ह बच्चों के अब इसको निकाल लीजी देखो इस तरीके से करण्ची हो जाती है उस वक्त आपको इसे निकाल लेना है ज्यादा नहीं फ्राइग ना वनाई जल जाएंगी और मैंने से निकाल के टिशु पेपर पर रख लिया कि जो भी अक्स्ट्रा ओलो वोग वो एबच् अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत बूलिए क्योंकि फ्यूचर में आपको और भी इस टाइप के वीडियो मिल सके